में पांच प्रकार की मंडली होत है। पहली ग्वाल मंडली, दूसरी वैष्णव मंडली, तीसरी भक्त मंडली, चौथी कीर्तन मंडली और पांचवी भजन मंडली। तो ग्वाल मंडली, वैष्णव मंडली, भक्त मंडली, कीर्तन मंडली और भजन मंडली। प्रश्न, क्यों जी मंडली को स्वरूप भाव कहा तथा मंडली काहे को कहे हैं? तो सुबोधनी जी में कहो है गोपी मंडल मंडितः गोपीनाम मंडलेरणे अनेक विधिर्मंडिता उत्सवोप्यनेक विधिर ब्राह्मणादि मंडलैः मंडिता भवति तत्रापि तुल्य भाव रसा रसार्थमेकी कृता पृथक मंडल भाजस्तैरपि मंडिता पोषकश्चारस्ततः उत्पादिता इति उत्तरोत्तर मंडलैः पूर्व पर रसपोष्यत इति नायम रसोन्यत्र भवितुमर्हति। तो मंडली जो है, मंडल बनाए के बैठनो, नृत्य करनो तथा पृथक पृथक मंडल बनाए के कार्यक्रम व उत्सव के रस में वृद्धि में सहयोगी होनो ही मंडली कही है। सारी पुष्टिमार्ग की परिपाटी तथा सेवा तथा उत्सव महोत्सव गोपी भाव भावित तथा उनके अनुकरणीय होवे सो मंडली कही गई है। ये मंडली महोत्सवादि में ब्राह्मण लोग हु पृथक पृथक मंडल मंडित करे हैं, परंतु वह सब रस तथा प्रस्ताव की शोभा बढ़ाने हेतु मंडल रचे हैं, तासो ही मंडली कही गई। उन पृथक पृथक मंडल सु शोभा हु बड़े है। तो पुष्टिमार्ग की जो शोभा है ये पांच मंडली सु है। पहली ग्वाल मंडली, दूसरी वैष्णव मंडली, तीसरी भक्त मंडली, चौथी कीर्तन मंडली और पांचवी भजन मंडली। अब पहली मंडली जो है वो है ग्वाल मंडली। सो ग्वाल मंडली को स्वरूप बतावत हैं कि पुष्टिमार्ग में ग्वाल मंडली जामे चित्र जी, वस्त्र जी तथा प्रभु के विग्रह छोटे बड़े विविध स्वरूप सो वल्लभाचार्य वंशजन के मंदिर में विराजे और वे ही तथा अन्य पुनः पधराए पुष्ट कराए सेवा करें, और जब सेवा न बने तब पुनः guru गृह पधरावें, उन स्वरूपन को इकट्ठे विराजनो ही ग्वाल मंडली कही गई। यहाँ प्रश्न करत हैं, कई आधुनिक वैष्णव अपने प्रभु को guru गृह में न पधराएं, अपने घर ही राखी आज्ञा की हेर फेर कराई लेते हैं। जैसे मिश्री भोग की आज्ञा में सखड़ी अनसखड़ी में मिश्री भोग ही कहते हैं। इनके यहाँ ठाकुर जी ग्वाल मंडली में पधराई देंगे और उस सामान वैभव पास में राखी लेंगे। हम जिनकी ठाट बाट वैभव विभव सो सेवा करें वे वहां पड़े रहेंगे, न तो स्नान होएंगे न कछु श्रृंगार आदि होएंगे। ये तो संपत्ति लेके और ठाकुर जी स्वरूप को जाने नहीं आदि ऐसे सब जो कहे हैं, तिनके ये सब प्रश्नन को यहाँ उत्तर देते हैं कि जब ठाकुर जी पधरावें, पुष्ट करावें, सेवा तथा भोग की तत्त घर के आचार्य अपने घर के स्वरूप भावना सो वा स्वरूप पधरा के सेवा की आज्ञा देते हैं। तामे मिश्री, अनसखड़ी, सखड़ी आदि की हूँ ताको आशय यह है कि सारी सेवा सुनियो, ताको आशय यह है कि सारी सेवा स्वरूप guru आज्ञा सो ही होत हैं। कयो भी है सेवा कृतिर guru आज्ञा, सेवा की कृति guru आज्ञा सो। जब सेवा न बने तो guru घर में ही पधरावने चाहिए, कारण guru के द्वारा तामस रूप में वह निधि को अंश प्रवेश होए है और वो निधि व vaishnav की सेवा अंगीकृत करे है। जैसे उज्जैन में कृष्ण भट्ट जी ने वसंत बिना वसंत खिलाई और श्री जी रंग सो रंगे, तब गुसाई जी ने व्रतोत्सव टीप की आज्ञा देकर सर्वत्र एक उत्सव की परिपाटी चलाई और प्रभु श्रम देखी के बंधान बांध्यो। vaishnav पृथक न माने तासो जाजा घर के प्रभु निधि हैं, ताके अंगभूत वा vaishnav के घर के स्वरूप भय। ग्वाल मंडली में एक स्वरूप प्रधान होए है, बाकी असंख्य स्वरूप यो ही विराजे। ताको आशय यह है, जब ब्रह्मा जी ने वत्स हरण किए तब प्रभु ने अपने रूप या वस्तु बनाई। ये सब ग्वाल बाल बछड़ा आदि प्रभु समीप भई, पर एक प्रभु के सम्मुख सब अगल बगल पास में विराजे। जैसे कमल की कर्णिका कमल की शोभा बढ़ावे। कृष्णस्य विश्वस्य पुरराज मंडलई रम्या ननु फुल्ल दृशो ब्रजार्भका सहोपविष्टे विपने बिरेजु स्वच्छा यथाम्बो रुहकर्णिकायाः। या प्रमाण सु बतावें कि ग्वाल बालन के बीच मंडली बनाई के विराजें, तासो ही ग्वाल मंडली कही गई। प्रभु की लीला विग्रह जितने गोप ग्वाल हते वे सब प्रभु स्वरूप ही हते। तासो यह सिद्ध भयो कि एक एक वस्तु प्रभुमय हती, और जब ब्रह्मा हार मानी आयो तब वह सब स्वरूप प्रभु में विलीन होए गए। जब तक ब्रह्मा ने अपने लोक में राखे तब तक उनकी सारी सेवा उन ब्रज भक्तन ने कीनी। तो या प्रकार प्रभु में सु ही सब प्रभु प्रकट होते हैं और सारे स्वरूप एक मूलभूत स्वरूप में ही पुनः सन्निविष्ट हुए हैं। या रहस्य को जो नहीं समझे है वाकु ब्रह्मा की भांति ही कहो जाए है कि एवं सम्मोहयन विष्णुन विमोहन सर्वमोहनम स्वयमेव मायाजोपि स्वयमेव विमोहिता। वो vaishnav मोहित चित्त हैं जो ऐसे जाने हैं कि guru घर में सब ठाकुर जी पड़े रहे हैं, guru घर में सब ठाकुर जी ग्वाल मंडली में पड़े नहीं रहे हैं। वो ग्वाल मंडली के अधिनायक मध्य मंडल में विराजमान जो तपेली के मुख्य ठाकुर जी हुए हैं, तिनमें वो सब प्रभु आप पधार के एक संग विराजत हैं, अरोगत हैं और ससेव्यमान होते हैं। ये रहस्य को समझ के ही ग्वाल मंडली के दर्शन भी करने चाहिए। और फिर स्वरूप प्रभु में समाविष्ट भय, तैसे ही गोस्वामी बालक उन स्वरूप को पधराए अपने निधि स्वरूप में तिरोहित करी दे हैं और एक स्वरूप में निहित भय बाद भोजन आदि सेवा ग्वाल मंडली में होए है और उस सारी संपत्ति आप अंगीकार करें, वहां में पृथक सत्व न रहे। समुद्र या कुआं सो जल की एक लोटी निकार के पुनः वहां में डार के कोई कहे मेरी लोटी को जल वही निकरे, कहाँ सो निकरेगो?
वो सो वहां में लीन वह गयो। ब्राह्मण विवाह आदि कर्मन में सुपारी में देवत्व को स्थापित करें और जब जो कार्य विवाह आदि में वह देवता की साक्षी में होवे और वह सुपारी के देवता व ब्राह्मण के मंत्र द्वारा प्रकट होए और वो विलीन हो जाए और वो सुपारी ब्राह्मण ले जाए कि नहीं, ताही प्रकार प्रभु की सारी वस्तु guru अंगीकार करे तो कहा आश्चर्य है। और जब सबन के घरन में सेवा के प्रभु guru की कानीसु गुरुवत बिराजे धरोहर के रूप में, ता धरोहर सो सब सुख भोगी के वो धरोहर पुनः वाको दें, तब वा में अपनी सत्ता कैसे माने। याही प्रकार ग्वाल मंडली के प्रभु ग्वाल मंडली में विराजत हैं। shreenathji में सब स्वरूप पधारे, तब तथा पुनः पुनः अपने घर पधारे, तब श्री जी सन्मुख कराए के तत्त स्वरूप तहां तहां पधारे। या प्रकार सु ये खुलासा भयो कि अपने यहाँ ये प्रकार की ग्वाल मंडली ठाकुर जी की होत है। अब वैष्णव मंडली के विषय में बतावत हैं कि या मंडली में वैष्णव मात्र को बुलाए एकत्र करी भगवत चर्चा कीर्तन गुणगान करें या सत्संग में सब आनंद मग्न हो जाएं तथा लीला दर्शन करी कृतार्थ हुए हैं, ये वैष्णव मंडली है। वह वैष्णव मंडली में प्रेमी भक्त संत हरि guru वैष्णव सेवा परायण आए के सुख समुद्र की लहर बढ़ावें। हरिदास जी हु गाए हैं, गायो न गोपाल मन लाई के निवेर लाज, पायो न प्रसाद साधु मंडली जमाई के। तासो या मंडली में लाज अभिमान आदि छोड़ के अवश्य जानो, या चुपचाप बैठ के रसपान करनो। ये हूँ मंडलाकार बैठत हैं, या में प्रभु स्वयं आए के विराजत हैं। तुलसीदास जी ने वैष्णव मंडल के प्रति अवैष्णव अवैष्णव को वर्णन कियो। हिय फाटहु फूटहु नयन जरहु सोतन की काम, द्रवही स्रवही पुलकई नहीं तुलसी सुमिरत राम। यासो हृदय शुद्ध होते और अनेक भक्तन को मंडल में प्रभु दर्शन देते हैं। परमानंद दास जी ने कपूर क्षत्रिय की गोद में विराजे श्री नवनीत प्रिय जी के दर्शन प्रत्यक्ष किए। या को ही कीर्तन समाज कहते हैं। या में कीर्तनकार कीर्तन करें, वह समय अनेक स्वरूप ललिता चंद्रावली विशाखादि आदि होते हैं। या मंडली में वार्ता बचैया में सत्संग होए और प्रश्न उत्तर हु होते हैं। ये वैष्णव मंडली को माहात्म्य बतावत हैं। अब कहें भक्त मंडली, तीसरी मंडली कौन सी है? भक्त मंडली। तो या मंडली में भक्तगण प्रभु गुणगान लीला चिंतन तथा रसास्वादन में देहानुसंधान भूल जाए हैं, भाव विभोर हुए हैं तथा अपनोपनो खोए के रसास्वादन करत हैं, आनंद अश्रु छोड़त हैं, देह गेह सब भूल जाते हैं। ताको ही प्रभु ने स्वयं आज्ञा करी है, नाहम वसामि वैकुंठे योगिनाम हृदये न च मद भक्ता यत्र गायन्ति तत्र तिष्ठामि नारद ये भक्त मंडली को प्रकार वर्णन कियो। या को वर्णन आचार्य हरिराय जी ने हूँ कियो है, जामे एक वैश्य को या मंडली में विरोध हुओ, तब स्वयं श्री हरिराय जी पधारे अरु भक्त मंडली में नृत्य करन लगे अरु वो वैश्य मुग्ध होए के सेवक बन्यो। पद में हूँ वर्णन निज जन को कीनो है, निज जन से भक्त ही आध्यार हैं, प्रगट वे मार्ग रीत दिखाई, भोजन करी विश्राम छिनक ले निज मंडली बुलाई, वेणु गीत पुन युगल गीत की रस बरखा बरखाई। अतः या मंडली में उपदेश, सत्संग, प्रश्नोत्तर तथा भक्ताभिलाषित लीला दर्शन होते, याही को भक्त मंडली कही गई। वार्तान में हूँ या मंडली को विशद वर्णन कयो गयो है। वार्ता चौरासी में गुसाई जी की एक वैष्णव क्षत्रिय निवासी को हतो, तहां हूँ भक्त मंडली को वर्णन आवत है। अब कीर्तन मंडली किवा समाज, ये कीर्तन मंडली मंगल दिवस प्रस्तावोपरांत या आगम में तथा guru के जन्मदिन उत्सव तथा मृदंग झांझ सारंग बाज सारंग आदि सब बाजन बजें कीर्तन होते हैं। कीर्तन प्रकार पुष्टिमार्ग में चार हैं, नाम कीर्तन, गुण कीर्तन, लीला कीर्तन तथा आश्रय तथा दीनता के कीर्तन। बालकन के जन्मदिन उत्सवादिन में चार बधाई जन्माष्टमी की तथा चार महाप्रभु जी की, चार विठल वर की तथा आशीष के पद होते हैं। यह भी कीर्तन समाज को एक प्रकार है। वर्तमान बालकन की तथा लीला प्रवेश करे भय बालकन की बधाई अलग अलग होत है। कीर्तन समापन होवे पे वर्तमान बालक होए तो कीर्तन कारण को तिलक करें, सर्वप्रथम भेंट श्री जी की निकारे, बाद में कीर्तन कारण को दें तथा लीलास्थ बालक होए तो उनके जन्मोत्सव पे पुस्तक पे तिलक करी भेंट धरे हैं। सो जब लीला प्रवेश करे भय बालक को उत्सव मनावे तब कीर्तन की पुस्तक को तिलक होते हैं अष्ट सखान के भाव सु। और जब वर्तमान में विराजमान बालकन के जन्मदिन को समाज बैठे हैं तब वैष्णव को तिलक कीर्तन यान को और पखावजिया इत्यादि इनको संघ के समाज वाले इनको तिलक होते हैं। क्यों जी ये कीर्तन मंडली कब सो चली? तो सर्वप्रथम शुकदेव जी ने जब कथा कीनी हती तब सो ये कीर्तन पद्धति चली। ये कीर्तनन के निर्माता श्री जयदेव महाभाग भी भये। शुकदेव के समय में कीर्तन को वर्णन या प्रकार मिले है। प्रहलादस्तालधारी तलगतिस्ता चोद्धव कांस्यधारी वीणाधारी सुरर्षि स्वरकुशलतया राग कर्तार्जुनो भूत इंद्रोवादी मृदंगम जय जय सुकरा कीर्तने ते कुमारा यत्राग्रे भाव वक्ता सरस रचनया व्यास पुत्रो बभूव। तो भागवत जी के माहात्म्य में भी या को वर्णन मिले है। या भांति कीर्तनारंभ भये अरु आजऊ होत है कीर्तनन में सरस रस वर्षे है तासो वाको समाज कहे हैं।
प्रश्न करे हैं, क्यों जी कीर्तन समाज में लोग जोर जोर सो गावे हैं बजावे हैं, सो काहे को? तो आचार्य श्री उत्तर में बतावत हैं कि आचार्य श्री ने सुबोधिनी में आज्ञा कीनी है, तुमुलो रास मंडल ही रसानाम समूहे रासे मंडले यथानाधिकारत्वेन शूद्रस्य वेदश्रवणे तदध्येतु मंत्रस्य शक्ति ह्रासे शूद्रस्य पापम संभव तथेतर भक्तिरिक्तानाम एतत् श्रवणप्यनधिकारस्य रस-, रसस्यालौकिकत्वात् श्रवणे मंडले सर्वेषां रसो गच्छेत्। रस को समूह ही मंडल कहते हैं, वही मंडली बनाई के, और जिनको अधिकार नहीं है वे शूद्र वेद श्रवणाधिकारी जो नहीं है, यदि वे सुने तो मंत्रण को ह्रास होए है तथा वे पास में होए तासो भक्तातिरिक्त भक्तन सो अलग जनन के हेतु उनको श्रवण कराए के हेतु उच्च स्वर सो गान करत हैं। प्रश्न करत हैं, क्यों जी कीर्तनकारन को प्रसाद के अलग रुपया काहे को देते हैं? देखो आज बहुत बड़ा प्रश्न है ये कि कीर्तनकार जब घर आवे तो उनको कीर्तन के पैसा देने के नहीं देने। तो उत्तर बतावत हैं, जा दिन समाज कीर्तन मंडली करावे ता दिन प्रभु को सामग्री अरोगावनी अरु वे प्रभु या कीर्तन मंडली में पधारत हैं, हमें दृष्टिपथ में भले ही नहीं आवे परंतु प्रभु पधारत हैं, तासो उन पे न्योछावर करत हैं अरु वे न्योछावर प्राप्त करवे के अधिकारी ब्रजभाम ललिता चंद्रावली आदि सहचरी हैं अरु वे सहचरी ये कीर्तन कारण के रूप में होत हैं। कीर्तन आदि से अंत तक श्रवण करनो चाहिए, बीच में उठ के न जानो तथा कीर्तन जब तक होए तब तक कुर्सी सिंहासन आदि पे न बैठें। ये, ये जो अशक्त हैं, व्याधिग्रस्त हैं, जरा व्याधि से पीड़ित हैं, उनके लिए है कि उन वो लोग बैठ सके हैं, बाकी सब जो स्वस्थ हैं, युवा हैं, नीचे बैठ सकें, पालती मार सकें, उनको तो नीचे ही बैठनो। और वो कीर्तनकार गोल मंडलाकार ही विराजें, ता मध्य श्री गिरधर लाल विराजत हैं, या मंडली में हूँ माला कंठी तिलक आदि वैष्णव करत हैं, जय श्री कृष्ण बोलत हैं, माला को तात्पर्य कंठी है न कि पुष्पहार। और वो परस्पर कीर्तन भये बाद प्रसाद वितरण होत है। तो जब अपन माला पहरामणी आदि ऐसा कोई महोत्सव करें तहां न्योछावर करी गुरुन पे प्रभुन पे अपन कीर्तनियान को भी न्योछावर दे सके हैं। नाम कीर्तन, ये नामन को जोड़ के कीर्तन करनो करनो होए है। या में अनेक लीलान को मिलाए मिलाए के धुन करे हैं। ये चैतन्य संप्रदाय आदि तथा अन्य संप्रदायन में है, पुष्टिमार्ग में नहीं। कारण यहाँ मूल रूप स्वयं प्रभु विराज रहे हैं, तो कीर्तनन में आवाहन करनो ही नाम संकीर्तन है। आजकल पुष्टिमार्ग में हूं लोग करन लगे हैं। क्यों जी?
नाम कीर्तन में पद तो बहुत हैं। हाँ, कृष्ण नाम जपते श्रवण सुनोरी आली, श्री कृष्ण कृष्ण कह रे मन मेरे, श्री कृष्ण शरणम मम उचरे, परंतु गान करवे को नहीं कहो। कीर्तन तथा जपादि में भेद होए है। या में कहीं पे भी उच्चारण करवे को, जप करवे को, नाम लेवे को, यही सब वर्णन मिले है। या प्रकार सु गान करवे को वर्णन नहीं मिले है, गान करवे को नहीं कहो है। कीर्तन तथा जपादि में भेद है। अब कह रहे हैं गुण कीर्तन, मेरे तो गिरधर ही गुणगान, यह मूरत खेलत आंगन में, यही हृदय में ध्यान, चरण रेणु चाहत मन मेरो, यही दीजिए दान, कृष्णदास के जीवन गिरधर मंगल रूप निधान। यह प्रकार बहुत से पद गुण कीर्तन के मिले हैं, परंतु ये पद कीर्तन समाज में नहीं हुए हैं। कारण यह गुणगान प्रशंसावाचक है। भक्त तो उन्हें अपने मन में अथवा सन्मुख बिठाई के ब्रजलीला के दर्शन करनो चाहे तब करे है। वह लीला हु बाल लीला एवं कांत भाव रस लीला तथा guru के गुण कीर्तन या में होए हैं। बधाईयन में गुण कीर्तन होए हैं, जैसे गुसाई जी महाप्रभु जी की बधाईयन में गुण कीर्तन विशेष है, तासो यहाँ गुण कीर्तन हु मान्य है। चौथी चीज है लीला को कीर्तन। लीला कीर्तन तो हो ही है, अनेक पद बाल किशोर पौगंड कुमार आदि लीला के जो हैं वो लीला कीर्तन कहे जाए हैं। दीनता आश्रय आदि के कीर्तन, दीनता आश्रय के कीर्तन पद के अंत में हुए हैं। विनती, दैन्य, आश्रय, चेतावनी या प्रकार चार प्रकार की रीति इन पदन में मिले हैं। नाम कीर्तन के उदाहरण में रे मन कृष्ण नाम कही लीजिए, guru के वचन अटल कर मान ही साधु समागम कीजे, कृष्ण नाम रस भयो जात है तृषावंत वह पीजे, कृष्ण नाम बिनु जन्म वाद ही प्रथा काहे को जीजे, सूरदास हरि शरण ताकिए जन्म सफल कर लीजे, जब ही नाम हृदय धर्यो भयो पाप को नाश इत्यादि। ये सब जो हैं ये सब अपने को दीनता आश्रय में चेतावनी के भी कीर्तन मिले हैं कि वृथा अपनो जन्म नहीं बह जाए और अपनो भगवान नाम में भगवत लीला गुणानुवाद में जन्म जाए, या प्रकार की चेतावनी भी अपने को आश्रय दीनता के पद करते हैं। गुण कीर्तन में माए हो गिरधर के गुण गाऊं, लाल के कीर्तन के पद में यह लीला सब करत कन्हाई में लीला के कीर्तन के भी दृष्टांत मिले हैं। और अब छल्ले अपन करे हैं भजन मंडली। यह मंडली वृंदावन ब्रज के अनेक स्थानन में होए है, या में सब जने मिल के एक स्थान में बैठ के भजन करे हैं। यह चैतन्य महाप्रभु संप्रदाय में विशेष होए है तथा अन्य स्थानन में जागरण करें। वेहु भजन मंडली गाय बजाए तबला कंठताल झांझ वगैरह तो संत भक्तन के गुण गावें।
मीरा, तुलसी आदि तथा अनेक संतन कवीन की वाणी में चेतावनी उपदेश तथा ज्ञान निर्वेद के पद हुए हैं तथा उनके लोक त्याग के जीव को सन्मार्ग चलवे को वर्णन जामे हुए हैं। ये भजन मंडली चिमटा, खड़ताल, झांझ आदि विविध वाद्य बजावे हैं। ढोल की या में विशेष बजाई जाए है। सो या प्रकार सु ये भजन मंडली को भी वर्णन करत हैं। तो या प्रकार आज अपन ने प्रभु की कृपा सु ग्वाल मंडली, vaishnav मंडली, भक्त मंडली, कीर्तन मंडली और भजन मंडली को माहात्म्य श्रवण किए।